इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं MS Word, Excel और PowerPoint की प्राक्टिस कैसे करें। आओ सीखो, जो MS Word, Excel और PowerPoint की वीडियोस बना रहा है, उन वीडियोस को देखने के बाद आपने क्या सीखा और कितना सीखा, इसका आप स्वया मनुमान लगा सकें। इसलिए हम हमारी MS Office की वीडियोस के description में quiz, exercises और exercise file की link देते हैं। ऐसा करने के पीछे हमारा उद्देश ये है कि आपने वीडियो से जो भी सीखा है, उसकी practice कर सकें। क्योंकि वीडियो देखने से आपको तब तक फायता नहीं होगा जब तक कि आप वीडियो में बताई गई चीजों की practice करके ना देखें। practice करके देखने से आत्मविश्वास और ज्ञान दोनों बढ़ते हैं और सीखी गई बातें आसानी से और बहुत अच्छी तरह से याद रहती हैं। आईए हम आपको बताते हैं कि आप quiz, exercise और exercise फायल तक कैसे जाएं और किस तरह से कारे करें। हमारी वीडियो के नीचे आपको show more option दिखाई देगा। उस पर click करें। यहाँ आपको quiz, exercise और exercise फायल की link दिखाई देंगी। सबसे पहले हम आपको quiz के बारे में बताते हैं। यहाँ quiz के सामने दिखाई दे रही link पर आप click करें। क्लिक करते ही नए टैब में quiz का page open हो जाएगा। quiz को solve करने के लिए यहाँ पर अपना email ID डालें और next पर click करें। आपके सामने multiple choice questions का page open होगा जिसमें वीडियो में बताये गए विशय से संबंधित questions पूछे गए हैं। आप उन्हें ध्यान से पढ़ें और फिर आपको जो answer सही लग रहा हो उसे select करें। एक बात का ध्यान रखें कि सभी questions solve करना ज़रूरी है। सभी questions का answer देने के बाद submit पर click करें। अब result देखने के लिए view your accuracy पर click करें। आपने जितने questions के सही जवाब दिये होंगे वो सब green color में नजर आएंगे। और जिस question का गलत जवाब दिया होगा वो red color में नजर आएगा। साथ ही उसका सही answer क्या है वो भी आपको नीचे दिखाई पड़ेगा। इस तरह आप quiz solve कर सकते हैं। हमने आपको वीडियो में जो भी बताया है वो आपको अच्छे से याद रहे। उसके लिए वीडियो के description में PDF की एक file दी गई है। आप चाहें तो उसे download कर लें या फिर उस file को देखकर कारें। आये देखते हैं कैसे। जहां exercise लिखा है उसके सामने दी गई लिंक पर क्लिक करें। क्लिक करते ही नए टैब में आपको exercises PDF format में नजर आएंगी। आप चाहें तो इसका print ले ले या इसे download कर ले। या चाहें तो यही देखकर file में दिये गए निर्देशों का पालन करें। आप सीधे word, excel या powerpoint खोल कर उसमें काम कर सकते हैं। और जहां हमें ऐसा लगता है कि practice करने के लिए किसी data की जरूरत है, वहां हमने exercise करने के लिए अलग से एक exercise file भी दी हुई है जैसा कि यहां लिखा हुआ है। Exercise file के लिए पुना हम वीडियो के description में चलते हैं। Exercise file के सामने दी गई link पर click करें। अब download option पर click करके इस file को download कर लें। यह file download हो गई है, यहां से इसे open कर लें। Enable editing पर click करें। इसके पहले हमने आपको जो PDF format में exercise बताई थी। उससे देख करके यहां इस file में practice करें। आई अब हम फिर से वीडियो के description में चलते हैं। इन links के अलावा हमने यहां पर चैनल को subscribe करने की link दे रखी है। जिस विशय की वीडियो आप देख रहे हैं उस विशय की playlist की link दे रखी है। सभी playlist की link भी आपको यहां मिल जाएगी। और website की link भी यहां पर दी हुई है। यदि आप website पर वीडियो देख रहे हैं। वीडियो के नीचे ही आपको quiz, exercise और exercise file के link मिल जाएगी। यहां से भी आप इनका उप्योग कर सकते हैं। या फिर आपको exercises नाम का tab मिलेगा। उस पर क्लिक करके आपको जिस भी topic exercises solve करनी हो उस topic पर क्लिक करें। एक page open होगा जिसमें उस topic की सभी वीडियो के नाम और उसके नीचे quiz, exercises और exercise file डाउनलोड करने के निदेश मिलेंगे। आप उनका पालन करें और आगे कारे करें। इस वीडियो में आपने सीखा MS Word, Excel और PowerPoint की practice कैसे करें।